हम बात कर रहे हैं टाटा स्टील की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो ऑलमोस्ट 1% तक के अपसाइड के साथ स्टॉक ने हमको क्लोजिंग दिखाई है। बड़ी गिरावट आई थी, 170 तक के target दिखाए, वहाँ से लगातार गिरावट में हम देख सकते हैं जंप आ रहा है, रिजेक्शन लेकर लो ब्रेकडाउन करता नजर आया। लेकिन इस गिरावट के साथ अगर चार्ट पैटर्न को देखें तो अपने इस लो को यानी 142 140 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं किया स्टॉक ने, इसके ऊपर से ही सपोर्ट लेकर अगेन देख सकते हैं अब इसका चार्ट पैटर्न जो है बदलते नज़र आ रहा है। पहले लो जंप पर रिजेक्शन और लो ब्रेकडाउन कर रहा था, लेकिन यहाँ से जंप आया, रिजेक्शन लिया, लो ब्रेकडाउन नहीं हुआ, अगेन जंप आया और रिजेक्शन लिया तो लो इस लो को ब्रेकडाउन नहीं किया। तो यहाँ से खेल जो है टाटा स्टील का पलटते नज़र आ रहा है, यहाँ से एक मौका बनते नज़र आ रहा है। फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स निकाल कर दे सकता है। आप जानते हो टाटा ग्रुप है, ये अच्छे खासे रिटर्न्स निकाल कर देता है, dividend भी अच्छा पे करती है। तो यहाँ से आप अगर सपोर्ट की बात करें तो जहाँ इससे पहले सपोर्ट लिया है 148 का लेवल, नीचे की ओर ब्रेकडाउन कर जाता है तो जहाँ से बाउंस बैक किया 144 और 140 का लेवल तगड़ा और काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। लेकिन अब चांस बन रहे अप ट्रेंड के। आने वाले ट्रेडिंग डे में अगर इमीडिएट target की बात करें, जहां सपोर्ट लिया था अगेन रिजेक्शन फेस किया था 150 152, यहां तक का जंप स्टॉक दिखा सकता है, 150 से लेके 152 का तक का जंप दिखा सकता है। लेकिन अगर 152 के लेवल को ब्रेकआउट कर गया तो अगला target 158 160 का लेवल, और इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो आपने इस हाई को यानी 170 को लेवल को ब्रेकआउट करते हुए टाटा पावर फिर हमको 180 तक का भी जंप दिखा सकता है। कैसी कंडीशन में 160 के लेवल को अगर ब्रेकआउट कर गया और इसके ऊपर सस्टेन हो गया तो वैसी सिचुएशन में फिर 170 और 180 तक का भी जंप दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।